नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि भारत में जो जनजाति हैं यानी कि जो ट्राइब्स हैं उनके अधिकारों के बारे में, और जो भी हमारे देश के अंदर ट्राइब्स के लेकर भारत सरकार ने जो स्कीम चला रखी है उनके अपलिफ्टमेंट के लिए, या फिर क्या-क्या प्रॉब्लम्स देखने को मिलती हैं ट्राइब्स में हमारे भारत में, तो उन सब चीज़ों को हम बहुत अच्छे से इस वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं। पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो आप लोग वहां से जाकर इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी देखा आपने भारत के 15वें राष्ट्रपति के रूप में द्रौपदी मुर्मू जी का निर्वाचन हुआ, यानी वो स्केड्यूल्ड ट्राइब से, यानी जो जनजाति हैं, आदिवासी हैं, उस पृष्ठभूमि से आने वाली पहली महिला प्रधान राष्ट्रपति के पद पर पहुंची है। और काफी ज्यादा एक महत्वपूर्ण संकेत हमारे सामने मिलता है। हमारे भारत के अंदर इतना रिच कल्चर है हमारे भारत का, जहां पर जनजाति आदिवासी यहां से आकर कैसे राष्ट्रपति बनते, तो हमारे लिए कितने गर्व की बात है। अब जब यहाँ पर श्री मुर्मू जी का जो चुनाव होता है, एक जनजाति सशक्तिकरण की यात्रा का एक बहुत मील का पत्थर जिसे कहते हैं माइलस्टोन, यानी एक इतिहास के पन्नों में लिखा जाएगा। यहाँ पर अगर मैं बात करूं औपनिवेशिक भारत के अंदर जब अंग्रेजों का शासन हुआ करता था, तो जनजाति वर्ग से दो व्यक्तियों को पहली बार विधायी यानी लेजिस्लेटिव यहाँ पर ऑफिस के अंदर इंक्लूड किया गया था। तो लगभग लगभग 101 साल हो गए हैं, 101 साल बाद अब जाकर किसी को देश के सर्वोच्च पद पर, मतलब इस वर्ग के व्यक्ति का निर्वाचन हुआ है। अभी हमने देखा भी, ऐसा नहीं है कि जो हमारे जो स्केड्यूल्ड ट्राइब्स है, जो हमारी जनजाति है, इतना रिच कल्चर है, जहां पर हम ट्राइब्स को देखते हैं कितना वो पर्यावरण को संरक्षित रखते हैं, कितनी उनकी अपनी अलग-अलग वहां पर कल्चर है, कितना विविध कल्चर हम देखते हैं। तो इसके अलावा जो जनजाति हैं उनके उत्पीड़न या फिर के harassment, जो पुलिस उनको दबाने की कोशिश करती है, ऐसा नहीं है कि मैं ये हवा में बातें कह रहा हूँ, सप्रेशन किया जाता है, सप्रेशन बाय द पुलिस, ये सब चीजें होती हैं। इंडियन एक्सप्रेस के अंदर ये जो आर्टिकल आया उसके अंदर ये सब चीजें बोली भी गई हैं, ये सब चीजें हम देखते भी हैं, उनके अधिकारों को कैसे उन तक पहुंचाया नहीं जाता है, उनको इवन पता नहीं होता है, जो भी उनके प्रति जो सरकार जो है वो वेलफेयर स्कीम लाती है इनको पता नहीं होता है। तो इन सब चीजों के बीच में जो एक चिंता जो हुई जो स्केड्यूल्ड ट्राइब्स के बीच में, तो कहीं ना कहीं इस तरीके का कदम बहुत ज्यादा सराहनीय है, या फिर कहीं जो जनजाति हैं अपलिफ्टमेंट के लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण ये साबित होने वाला है। इसके अलावा अगर हम बात करें कि भारत के अंदर जो भी जनजाति जो स्केड्यूल्ड ट्राइब है उसकी कैसे पहचान की जाती है कि भाई क्या आवश्यक है, क्योंकि किसी भी कम्युनिटी को कैसे कह देंगे कि ये स्केड्यूल्ड ट्राइब्स के एसटी कैटेगरी के अंदर आएंगे, ये इनको ट्राइब्स कहा जाएगा या फिर इनको जनजाति कहा जाएगा। तो ध्यान रखना, लोकुर समिति 1965 के अकॉर्डिंग पांच चीजों का होना बहुत ज्यादा जरूरी है। एक तो आदिम लक्षणों का, यानी कि इंडिकेशन ऑफ प्रिमिटिव ट्रेट्स, एक विशिष्ट यानी डिस्टिंक्ट कल्चर, अलग ही कल्चर होना चाहिए। और बड़े पैमाने पर जो समुदाय के साथ संपर्क करने में संकोच यानी शाइनेस होती है किसी दूसरे से, किसी बाहर से, सोशल मतलब कि होता है ना कि सोशल टॉक करने में, किसी दूसरी कम्युनिटी से बात करने में, तो यहाँ पर एक संकोच होता है। एक यहाँ पर भौगोलिक यानी ज्योग्राफिकल आइसोलेशन, अलगाव यानी एक बिल्कुल ही पिछड़े हुए तौर पे एक बैकवर्डनेस हो, तो ये सब पांच चीजें होती हैं। तो वो देखा जाता है कि एक जनजाति के तौर पे वहां पे संदर्भ किया जाता है। इसके अलावा हम बात करें कि हमारे संविधान में जो जनजाति है इसके लिए क्या-क्या बातें बोली गई हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल तो जो हमारे संविधान के अंदर जो जनजाति शब्द है यानी जो ट्राइब है उसको डिफाइन ही नहीं किया गया है। यहां पर मैं बात करता हूं स्केड्यूल्ड ट्राइब की। देखिए ट्राइब्स के बारे में नहीं है, लेकिन स्केड्यूल्ड ट्राइब के बारे में इस शब्द को संविधान में आर्टिकल तीन सौ बयालीस, थ्री हंड्रेड फोर्टी टू के माध्यम से शामिल किया गया था। और राष्ट्रपति बाय पब्लिक नोटिफिकेशन के द्वारा उन जनजाति या जनजाति समुदायों या फिर मैं बात करूं जनजातियों या जनजाति समुदाय के भागों को, जो भी उनको अपने जो Constitution में बातें बोली गई हैं, जो इस 342 आर्टिकल के तहत जो स्केड्यूल्ड ट्राइब शब्द जोड़ा गया है, जो भी इसके अंदर बातें बोली गई हैं, उनके अकॉर्डिंग वो सारी चीजें आती हैं, तो वहां पर किसी भी समुदाय, किसी भी व्यक्ति उनको क्या कर सकते हैं, स्केड्यूल्ड ट्राइब के अंदर ला सकते हैं। और हमारे देश के संविधान के अंदर पांचवी अनुसूची और यहाँ पर पांचवी अनुसूची के क्षेत्र में जो ये अनुसूचित क्षेत्रों में जो प्रत्येक राज्य में एक जनजाति सलाहकार, यानी कि जहां पर जनजाति आती हैं या फिर कहें कि जहां स्केड्यूल्ड ट्राइब आती हैं, वहां पर एक ट्राइब एडवाइजरी काउंसिल की स्थापना का प्रावधान किया गया है। पांचवी अनुसूची ये बात बोलती है संविधान की। अब शैक्षिक और सांस्कृतिक सुरक्षा के क्या उपाय हैं भारत में जो जनजाति हैं उनके लिए। आर्टिकल 15 का क्लोज 4 में बात करूं तो अन्य पिछड़े वर्गों, इनमें अनुसूचित जनजाति जो है वो शामिल है, उनकी उन्नति, उनके उत्थान के लिए विशेष प्रावधान किए गए हैं। आर्टिकल 29 के अंदर जहां पर हम बात करते हैं अल्पसंख्यकों के लिए, माइनॉरिटी के लिए, यहां पर भी अनुसूचित जनजाति को भी शामिल किया गया है जो उनके हितों का संरक्षण करते हैं। फिर हम बात करते हैं आर्टिकल 46, जहां पर जो गवर्नमेंट है, जो भी जनता के दुर्बल वर्गों के जो विशिष्टता है, अलग हैं, जिनकी पहचान अलग है, अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों के लिए शैक्षिक यानी एजुकेशन, उनके इकोनॉमिक हितों को विशेष में उनको ध्यान में रखते हुए उनको अपलिफ्टमेंट करेगी और साथ ही साथ सामाजिक न्याय और सभी प्रकार के शोषण से उनकी रक्षा भी करेगी। आर्टिकल 46 में बात बोली गई। आर्टिकल 350 बोलता है कि विशिष्ट भाषा यानी right to conserve distinct language, script और कल्चर, ये अधिकार दिया जाता है। मतलब कि जो जनजाति है उनकी अपनी एक परि, उनकी एक आ, क्या कहे कि जनजाति, मैं यहाँ पर एक बार लिख लेता हूँ, जो भी जनजाति है उनकी अपनी एक विशिष्ट भाषा है, संस्कृति है, तो उनको संरक्षण चाहते हैं तो गवर्नमेंट वहां पर उनको संरक्षण प्रोवाइड करेगी। ये आर्टिकल 350 बोलता है। इसके अलावा जो राजनीतिक सुरक्षा है उनके ऊपर क्या-क्या किए गए हैं, देखिए आर्टिकल 330 बोलता है जो अनुसूचित जनजाति हैं, जो स्केड्यूल्ड ट्राइब्स हैं, उनके लिए लोकसभा में सीटों का आरक्षण है। साथ ही साथ आर्टिकल 337 के अंदर राज्य की विधानसभाओं में अनुसूचित जनजातियों के लिए सीटों का आरक्षण है। और इसके अलावा 243 आर्टिकल के अंदर पंचायत के अंदर भी अनुसूचित जनजातियों के लिए सीटों का आरक्षण किया गया है। और एडमिनिस्ट्रेटिव सेफगार्ड की अगर हम बात करें तो देखिए आर्टिकल 275 में यह यह अनुसूचित जनजातियों के कल्याण को बढ़ावा देने के लिए और उनको बेहतर प्रशासन प्रदान करने के लिए केंद्र सरकार द्वारा जो भी राज्य सरकार को विशेष फंड प्रोवाइड करवाया जाएगा, ये आर्टिकल 275 बोला है। इसके अलावा हम बात करें कि जो भी अनुसूचित जनजाति हैं उनके लिए सरकार ने हाल ही में कौन सी पहल या फिर कहें कि कौन सी स्कीम चलाई है। एक ट्राइफेड हमारे यहाँ पर देश में चलाया जाता है शेड्यूल ट्राइब के लिए। इसके अलावा जनजाति विद्यालयों का डिजिटल परिवर्तन यानी डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन किया जा रहा है ट्राइबल स्कूल्स को। विशेष रूप से जो कमजोर जनजाति समूह का विकास, ये एक स्कीम चलाई जाती है। प्रधानमंत्री वन धन योजना है, यहाँ पर एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय है। तो काफी सारी स्कीम है, ये एग्जाम में पूछी जा सकती है, क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे कि करंट से रिलेटेड ही चीजों को पूछ लिया जाता है एग्जाम में। अब यहाँ पर भारत में जनजाति के समक्ष जो भी प्रॉब्लम्स हैं उनकी बात कर लेते हैं। एक तो प्राकृतिक संसाधनों का संसाधनों पर नियंत्रण खोना। देखिए हमारे देश में जो जनजाति हैं वो कहाँ पर रहती हैं? वो जंगलों में, क्योंकि उनको यहाँ पर हम टेक्नोलॉजी की बात करते हैं, वो टेक्नोलॉजी से बहुत ज्यादा बैकवर्डनेस है। उनको वहां पर अपने ही एरिया के अंदर या फिर कहीं जंगल में रहकर उन्हीं के साथ अपना खाना पीना वहीं पर सब होता है, अपनी जीवनी का गुजारा वो वहीं कर लेते हैं। लेकिन आज की डेट में आप देखते हैं कि इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रहा है, नेचुरल रिसोर्स की खोज में जैसे जैसे लोग आगे बढ़ रहे हैं तो वो जनजाति आबादी वाले क्षेत्रों में एंटर कर रहे हैं, जहां जनजाति रहती है वहां पर उनको वो बेदखल कर रहे हैं या फिर कहीं कि वहां से दूसरी जगह पे विस्थापन कर रहे हैं। सब चीजें क्यों हो रही हैं? सिर्फ और सिर्फ संसाधनों की खोज के लिए। अब जहां पर ये सब चीजें हो रही हैं तो जनजाति जहां पर रहा करती थी, पेड़ पौधे वहां पर थे, वहां पर अपने लिवलीहुड या फिर कहीं कि अपनी जीवन यापिका वो चलाया करते थे, अब उनको दूर कर दिया गया। तो यहाँ पर उनका प्राकृतिक संसाधनों पर उनका जो नियंत्रण है वो कम हो गया है। साथ ही साथ यहाँ पर भारत सरकार के द्वारा या फिर कहें कि जो गवर्नमेंट के द्वारा प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट फॉरेस्ट या फिर कहें कि नेशनल फॉरेस्ट गेनिंग करेंसी, इस तरीके के जो स्कीम जो चला दी जाती हैं, जिससे ट्राइबल जो एक तरीके से ऐसा महसूस करते हैं कि जो वो अपनी संस्कृति है, अपनी संस्कृति से उखड़ा हुआ वो उनको लगता है कि हम अब अपनी संस्कृति से उखड़ गए हैं। जो हमारी आजीविका थी उनको अब कोई सुरक्षित साधन नहीं मिलता है, क्योंकि अब उनको अलग कर दिया गया है। साथ ही साथ शिक्षा की कमी हमें देखने को मिलती है। देखिए जनजाति क्षेत्रों में अधिकांश रूप से जो आधारभूत यानी जो नेसेसरी जो चीज होती है शिक्षा के लिए वो वो भी नहीं है, यानी इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, न्यूनतम शिक्षण जो सामग्री होती है शिक्षा प्रोवाइड करने के लिए वो नहीं है, जो सैनिटरी की बात करता हूँ यानी स्वच्छता के प्रावधान की अगर बात करूँ तो वो भी उपलब्ध नहीं है। और यहाँ पर जो स्केड्यूल ट्राइब हैं वो ज्यादातर ऐसे देखते हैं कि भाई ये शिक्षा से तत्काल अगर कोई फायदा नहीं हो रहा, आर्थिक लाभ नहीं हो रहा है, तो वो अपने बच्चों को ऐसी योजना के अंदर या फिर ऐसे काम के अंदर लगा लेते हैं जिससे क्या हो, रोजगार उनको मतलब कि पैसे आने स्टार्ट हो जाएं। तो ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है देखने को मिलती है। और अधिकांश जनजाति शिक्षा कार्यक्रम आधिकारिक क्षेत्रीय भाषाओं में तैयार किए जाते हैं, मतलब कि इनकी भाषा के अंदर नहीं होते, जिससे जो एक दूसरी भाषा होती है वो एक तरीके से अपरिचित होती है, तो वहां पर वो इनको शिक्षा लेने में बहुत ज्यादा एक तरीके से प्रॉब्लम आती है वहां पर। इसके अलावा विस्थापन, जैसे मैंने कहा ना, बड़े बड़े इस्पात संयंत्र यानी कि जो भी ये स्टील प्लांट है, पावर प्रोजेक्ट है, बड़े बड़े डैम बनाना है, इन सब के लिए तो ऑब्वियसली जमीन चाहिए, जमीन चाहिए तो यहाँ पर ये बड़े बड़े बांधों के निर्माण के लिए जो भी जमीन का अधिग्रहण कर दिया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा, तो वहां से जनजातियों को दूसरी जगह पर भेजा जाता है, बड़ी आबादी के अंदर भेजा जाता है। यहाँ पर मैं बात करूं, छोटा नागपुर का क्षेत्र हो गया, उड़ीसा हो गया, पश्चिम बंगाल हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, इनके यहाँ पर जो आदिवासी जो इलाके हैं बहुत ज्यादा अधिक हानि हुई है सिर्फ और सिर्फ इनकी वजह से जो इतनी परियोजनाएं आई हैं। अब <clears throat> सॉरी, अब इतने बड़े पे अगर मैं बात करूं, देखिए ऑब्वियसली देश के डेवलपमेंट के लिए सब चीजें की जाती हैं, लेकिन साथ ही साथ हमें ध्यान में रखना होगा कि जो स्केड्यूल्ड ट्राइब्स है, जो जनजाति हैं, उनको कोई हानि ना हो वहां पर। इसके अलावा जो जनजाति जो लोग हैं वो शहरों में आते हैं। अब शहरों पे उनको साइकोलॉजिकल बड़ी प्रॉब्लम होती है, क्योंकि आज तक वो जंगलों में रहे, उनको शहरों के तौर तरीके नहीं पते हैं, तो वो उनके अंदर वो सोशली घुल मिल नहीं पाते हैं अच्छे से, तो उनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। इसके अलावा स्वास्थ्य और पोषण की समस्याएं हमें देखने को मिलती हैं। आर्थिक रूप से पिछड़ेपन, असुरक्षित आजीविका के कारण, मतलब कुछ ज़्यादा नॉलेज नहीं है, असुरक्षित आजीविका यानी कोई आमदनी नहीं है, इनकम नहीं है। जो जनजातीय लोगों को मलेरिया, हैजा, डायरिया, पीलिया जैसे रोगों का मतलब इनसे सामना करना पड़ता है। और साथ ही साथ लौह तत्व की यानी आयरन की कमी होने के कारण जो खून की बीमारी है यानी एनीमिया जिसको कहते हैं, उच्च शिक्षा, उच्च शिशु मृत्यु दर यानी कि इन जो वहां पर मोर्टेलिटी रेट है, इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट है, वो ज्यादा है। और यहाँ पर इसके अलावा कुपोषित जनजाति समस्याओं का भी ये शिकार होते ही होते हैं। लैंगिक मुद्दे यहाँ पर सामने आते हैं हमारे सामने, जेंडर इशू। देखिए प्रकृति पर्यावरण का जैसे यहाँ पर ह्रास हो रहा है, जैसे यहाँ पर लोग एनवायरनमेंट जो नेचुरल रिसोर्सेज के लिए जैसे जैसे अंदर खोद मतलब कि जैसे खनन किया जा रहा है, यहाँ से मटेरियल निकाला जा रहा है, जो वहां पर तेजी से सिकुड़ते संसाधन के आधार के कारण जो महिलाओं की स्थिति है इस पर बहुत ज्यादा प्रभाव पड़ा है। आप सोचोगे महिलाओं की स्थिति पर कैसे प्रभाव पड़ सकते हैं, तो देखिए खनन, उद्योग और व्यवसायीकरण के लिए जनजाति क्षेत्रों को खुलने से जो जनजाति समूह है, ऑब्वियसली जनजाति के एरिया में आएंगे, एरिया में आने के बाद जो जनजाति के समूह के जो पुरुष हैं, महिलाएं जो हैं वो बाजार अर्थव्यवस्था के क्रूर संचालन के अधीन आ जाती हैं। मतलब महिलाएं जो है वहां पर उनको कॉमेडाइजेशन ऑफ वुमेन, ये मुझसे सही से बोला नहीं गया है, कॉमिडिटी कॉमिडिटीजेशन कॉमिडिटीजेशन शायद मैं इसको सही से बोल पा रहा हूँ, उम्मीद करता हूँ। कभी कभी ऐसे वर्ड होते हैं जो टंग ट्विस्टेड होते हैं, वो बोले नहीं जाते। अब यहाँ पर एक तरीके से वस्तुकरण के तौर पे देखा जाता है वुमेन को, यानी बेचना, वुमेन को बेचना, खरीदना, ये सब चीजें आ जाती हैं यहाँ पर। एक यहाँ पर इरोजन ऑफ आइडेंटिटी, एक अस्मिता यानी आइडेंटिटी का कहीं ना कहीं नुकसान हो रहा है आदिवासियों का। देखिए आदिवासियों की जो परंपराएं हैं, संस्था हैं, जो कानून है, जो जो आधुनिक कानून है, उनसे टकराव हो रहा है। जो आदिवासियों का अपना ही कानून चलता है, उनकी अपनी संस्थाएं हैं, उनका अपना ही कल्चर है। अब वहां पर एक मॉडर्न कानून के अधीन जब आते हैं तो स्ट्रगल स्टार्ट हो जाता है। जो आदिवासियों की एक आइडेंटिटी को बनाए रखने के लिए एक तरीके से उनको लगता है कि अब हमारी आइडेंटिटी यहाँ खत्म हो रही है। जो जनजातीय बोलियां हैं, भाषाएं, वो विलुप्त होने की कगार पर है, तो एक चिंता का कारण ये भी बनता है। तो उनको लगता है कि हमारी आइडेंटिटी जो अब खत्म हो रही है। इसके अलावा भारत सरकार या फिर कहें कि क्या-क्या उपाय करने चाहिए कि जो ट्राइबल्स हैं इनका अपलिफ्टमेंट हो सके। तो सबसे पहले तो होता है स्वास्थ्य सुविधाओं में सुधार। देखिए जितने भी जो ये दूर के जो एरिया हैं जहाँ पर ट्राइबल्स पॉपुलेशन है, तो एक मोबाइल मेडिकल कैंप लगाया जाए। मोबाइल मेडिकल कैंप होता है ना कि भाई एक जगह से दूसरी जगह पे ले जाना बड़ा आसान हो सके, जिससे क्या होता है कि इन तक इनको अवेयरनेस होगी, मेडिकल की अवेयरनेस होगी, इनकी हेल्प हो पाएगी स्वास्थ्य संबंधी। और सबसे इंपॉर्टेंट आती है गर्भवती जनजातीय जो महिलाएं होती हैं उनको तुरंत स्वास्थ्य सुविधाओं की मतलब वो करवानी चाहिए, इमरजेंसी के टाइम में उनको उपलब्ध करवानी चाहिए सुविधाएं, क्योंकि बहुत ज्यादा आवश्यकता है इस चीज की। और जनजातीय समुदायों में स्वास्थ्यकर्ता कार्यक्रम, जो जनजाति समुदाय के जो स्वास्थ्य कार्यकर्ता हैं वो अपने समुदाय को और जो डॉक्टर के द्वारा जो प्रिस्क्रिप्शन दी गई हैं उनको अच्छे से समझा सकते हैं। भाई ट्राइबल ट्राइबल एरिया से कोई भी व्यक्ति निकल कर आता है, वो बाहर के एरिया से मतलब अवेयर होता है, वहां से नॉलेज लेता है, फिर वापस अपने लोगों को उन दवाइयों के बारे में या फिर डॉक्टर ने किसी को चेक किया है उसके बारे में बताना कि भाई आपको क्या नहीं खाना है, क्या खाना है, इन सब चीज़ों को वो अवेयर करवा सकता है, जिससे क्या हो सकता है कि उनके अपलिफ्टमेंट भी हो सकता है। खाद्य और पोषण सुविधा में सुधार, देखिए आसान मानदंडों के साथ, मतलब कि बिल्कुल इजी नॉर्म कर देने चाहिए ट्राइबल्स के लिए। ऐसा नहीं है कि आप ये वाले कागज लेके आइए, आप ये वाला फलाना कागज लेके आइए तब जाके आपको इतना अनाज दिया जाएगा। भाई आप आसान मानदंड करिए ना उन लोगों के लिए, और छोटे-छोटे तौर पे यानी मिनी आंगनबाड़ी लगाइए और बहुत बड़े पैमाने पे लगाइए ताकि आसानी से बड़े-बड़े एरिया के तौर पर हम कहें कि जनजातीय क्षेत्रों तक पहुंचाया जा सके। और ग्राम अनाज बैंकों का भी विस्तार, कुछ ऐसी रणनीतियां हैं कि जिनसे हम क्या कर सकते हैं जन जनजातीय क्षेत्रों तक अब जो पहुंच के बाहर है उन लोगों तक पहुंचने को पहुंचने के लिए अपनाया जा सकता है, मतलब हम उन तक पहुंच पाए या फिर जो भी इनकी जो गवर्नमेंट वेलफेयर जो स्कीम चलाती है वो उन तक पहुंच पाए।
रोजगार और आय में सृजन, देखिए जनजाति क्षेत्रों के लिए रोजगार या फिर एक वेज या फिर हम कहें कि सेल्फ एम्प्लॉयमेंट, कुछ ना कुछ तो इनके लिए करना जरूरी होगा। एक सेल्फ रोजगार के लिए तो ये हो सकता है ना कि जैसे हमारे सामने एक मनरेगा जैसी स्कीम चलती है, तो मनरेगा की ही कोई ऐसी स्कीम जो है वो जनजातीय समुदायों के लिए चला दी जाए ताकि वो अपनी गरीबी या फिर उनके ऊपर जो भी ऋण है उनकी बेड़ियों से वो मुक्त हो सके, उनको वो छुटकारा मिल सके और अपनी आर्थिक स्थिति को मजबूत कर सके। इसके अलावा वो माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस, जो भी जनजाति हैं ऑब्वियसली वो जंगलों में रह रहे हैं तो उनको बहुत सारी चीज़ों के बारे में पता है, तो जो उन जो जंगलों से वो चीज़ें निकालते हैं उनकी मार्केटिंग के लिए गवर्नमेंट जो है वो कुछ ना कुछ प्लान कर सकती है ताकि वो अपनी मार्केटिंग, अपने प्रोडक्ट का मार्केटिंग वहाँ कर सकें और उसको प्रोत्साहित प्रमोट भी कर सकती है गवर्नमेंट। और यहाँ पर जल संसाधनों का प्रबंधन, देखिए जनजातीय क्षेत्रों में जो राष्ट्रीय जल नीति का अधिक प्रभावी ढंग से लागू करना बहुत ज़्यादा जरूरत है ताकि सिंचाई की सुविधा में सही की जा सके, जो पीने की जो समस्या है उसको दूर किया जा सके, वाटर शेड प्रबंधन हो गया, पानी जो वर्षा का जो जल है उसको कैसे इकट्ठा करना है, इन सब पद्धतियों के बारे में बताया जा सके, इनको सबको कवर किया जा सके। साथ ही साथ जो जनजाति हैं उनको ये बताया जा सके कि जो प्रदूषण से कैसे बचाया जाए पानी को, जो ग्रामीण है, जो जनजातीय आबादी है, उनके बीच में जो ऐसी शिक्षा का प्रचार होगा डेफिनेटली बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी इनको भी। इसके अलावा जो जनजाति महिलाएं हैं उनकी सुरक्षा सशक्तिकरण के लिए, जैसे अभी हमने देखा श्रीमती मुर्मू जी, द्रौपदी मुर्मू जी को जैसे पंद्रहवें राष्ट्रपति के तौर पर लाया गया है, तो इस तरीके के जो अपलिफ्टमेंट हो रहे हैं, तो इसके अलावा क्या कर सकते हैं, महिला संगठन है उनके माध्यम से जिस तरीके की एक अंधविश्वासी प्रथा जो चलती है या फिर महिलाओं के उत्पीड़न जैसे होता है, वहां पर उनको एक तरीके से जादू टोना संदिग्ध महिलाओं को देखा जाता है, वो जो पीड़ित महिलाएं हैं उनको वापस कैसे बसाया जाए, इन सब चीजों को किया जा सकता है महिला संगठन के तौर पर, तो महिला सशक्तिकरण वहां पर सामने आता है। और जनजातीय आबादी का अगर हमारे देश के अंदर कैसे अब किया जा सकता है कि हम कहेंगे कि समावेशन, एक होता है कि औषधि पौधों की खेती। देखिए जेनरिक दवाइयों की अगर मैं बात करूं, भारत एक्सपोर्ट के मामले में जेनरिक दवाइयों में वर्ल्ड के अंदर नंबर वन पे आते हैं। तो जनजाति समूह के जो लोग हैं उनको प्रोत्साहित किया जाना चाहिए कि वो खुद गवर्नमेंट के साथ अपने जो भी गवर्नमेंट जो है वो जिन जेनरिक दवाइयों के लिए जो भी मटेरियल होता है इनकी बिक्री के लिए या फिर जंगल में जो औषधि पौधों की पहचान वो उनको बहुत अच्छे से आता है। ऐसा नहीं है कि हम कहेंगे इनको नॉलेज नहीं होती, बहुत अच्छी नॉलेज होती है, इतने टाइम से जंगलों में रह रहे होते हैं तो इनको जड़ी बूटी की बहुत अच्छी नॉलेज होती है। तो वो उन जड़ी बूटियों को गवर्नमेंट तक लेकर आए, खुद के लिए उगाए या फिर कहीं की सेल करने के लिए उगाए, तो ये सब चीजें वो कर सकते हैं। इसके अलावा अवसंरचना विकास, देखिए सरकार जो है वो जनजातियों के साथ स्थानीय क्षेत्रों में आधारभूत यानी जो इंफ्रास्ट्रक्चर जो डेवलपमेंट है उसके सहयोग कर सकती है। यहाँ पर अब देखिए मेघालय जो है इसका सबसे बड़ा उदाहरण है, मेघालय जो है वो लिविंग रूट ब्रिज के लिए अब जाना जाता है। अब कैसे जाना जाता है मैं अभी आप लोगों को इसका एक इमेज दिखाऊंगा कि जो यहाँ पर जो ये पुल पारंपरिक रूप से प्रशिक्षित मतलब खासी और जयंतिया की जो जनजातियां हैं इस तरीके के ब्रिज बनाने में काफी ज्यादा निपुण है। अभी मैं आपको दिखाता हूं, ये देखिए इस तरीके के ब्रिज हैं, ये कौन बना रहा है, ये देखिए ये ब्रिज, ये पेड़ पौधे नहीं, ये जो यहाँ की खासी और गारो जो जनजातियां हैं वो इस तरीके के ब्रिज बनाने में काफी ज्यादा निपुण है। तो इस तरीके को जो टैलेंट है उनको उभारा जाए वहां पर। जो सामाजिक समावेशन है, देखिए जनजातीय लोगों की क्षमता और गरिमा की पहचान करने के लिए देश की जो गैर आदिवासी आबादी के बीच में जागरूकता की अत्यंत आवश्यकता है, ताकि देश की एकता एवं अखंडता, बंधुत्व की भावना को सुनिश्चित किया जा सके। हमें कोई भेदभाव वहां नहीं रखना है, कोई ऐसे नहीं करना है कि भाई यहाँ पर ये दूसरी कम्युनिटी से है, ये सब चीजें हमें नहीं। वैसे हमारे देश के अंदर जैसे हमें सिखाया जाता है, जैसे हमारी संस्कृति हमको सिखाती है कि हमें सब मिलकर, ये हमारे ही जो देश के लोग हैं, जनजाति इतनी रिच, मैंने जैसे स्टार्टिंग में अपना रिच कल्चर है, तो अब बड़े ही गर्व की बात है जो हमारे आदिवासी समाज की तरफ से हम बात करते हैं कि द्रौपदी मुर्मू जी जो है वो 15वीं राष्ट्रपति बने, बहुत एक गर्व की बात है, हमारे इस कल्चर को ही दिखाता है कितनी इंप्रूवमेंट हुआ है हमारे देश के अंदर। अब देखिए 101 साल बाद जहां पर आदिवासी समाज से एक कोई महिला जो है वो निकलकर उच्च पद पर आती हैं, तो डेफिनेटली बहुत चीजें हो रही हैं, बदलाव हो रहा है और उन सब चीजों को भी और आगे करने की जरूरत है। उम्मीद करता हूं कि आज आपको ये लेक्चर अच्छे से समझ में आया होगा कि हमारे देश में जो ट्राइब्स हैं उनसे रिलेटेड क्या-क्या इशू हैं, कैसे उनको दूर किया जा सकता है। वीडियो पसंद आई है तो बेशक इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कुछ ज़्यादा ही पसंद आए हैं तो शेयर कर सकते हैं वीडियो को एज वेल एज चैनल को भी। पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिला है, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you for watching this video.